प्रधान मंत्री निरेंद्र मोदी आज सुभा 11 बजे वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये जल जीवन मिशन पर ग्राम पंचायतों और ग्राम जल और सुच्छिता समीतियों के साथ बातचीत करेंगे प्रधान मंत्री मोदी राष्टे जल जीवन कोश का भी शुभारम करेंगे जहां कोई भी व्यक्ती संस्था कॉर्प्रेट या परोपकारी चाहें वो भारत में हो या विदेश में हर ग्रामीन घर, स्कूल, आंगनबाडी, केंद्र, आश्रम, शाला और अन्य सरकारी स्थानो में नल्क का पानी कनेक्शन देने में मदद के लिए योगदान दे सकता है। मौझूद पुलिस ने बैरिकेड लगा कर उन्हें आगे बढ़ने से रोक दिया। जिससे प्रदर्शन कारियों का घुस्सा बढ़क गया और वो अपने रास्ते का रोड़ा बने बैरिकेड को तोड़कर आगे बढ़ने की कोशिश करने लगे। लेकिन पुलिस उनके सामन में दीवार बनकर खड़ी रही। प्रदर्शन में शामिल कुछ लोगों ने जब बैरिकेड को पार करना चाहा तो पुलिस वालों ने उन्हें रोकने के लिए अपनी पूरी ताकत जोंक दी। अलगी तब तक ये प्रदर्शन भारी हंगामे में तबदील हो चुका था। जिसके बाद दुशियन चोटाला के कारिकरम में जाने के लिए बवाल मचा रहे लोगों पर पानी की बौचार शुरू कर दी गई। इस कारवाई से वहाँ अफरा तफरी मच गई। आगे जाने की जिद पर आड़े लोग इधर उधर भागते दिखाई दिए। इससे पहले प्रदर्शन कारियों ने वहाँ खूब नारे भी लगाए। बाद में कुछ प्रदर्शन कारियों को हिरासत में ले लिया गया। बाद से भागने के बजाए वो लोग वहीं डटे रहे। कुछ तो जमीन पर बैठ कर शोर मचाने लगे। हालाद बिगड़ते देख पुलिस ने उन्हें एक-एक कर वहाँ से अटाना शुरू कर दिया। धान खरीदी की मांग को लेकर सेंट किसान मोर्चा आज पंजाब में कॉंग्रेस विधायकों के आवास के बाहर प्रदशन करेगा। आज सुबह दस बजे से किसानों का ये प्रदशन शुरू होगा। नाराज किसानों का दावा है कि जब तक सरकार धान की खरेद शुरू नहीं करती तब तक उनका ये प्रदशन जारी रहेगा। धेरों धेर लगे हुए हैं तो इन से बहुत बड़ा नुकसान किसान का हो जाएगा। क्योंकि 10 दिन में जो कटाई लगबग 80% कटाई जो हो जाएगी अभी 112 दान की भी कटाई हो रही है। पंजाब और हर्याना में तैव वक्त पर धान नहीं खरीदे जाने से किसान भड़क गए और कई जगों पर प्रदर्शन करने लगे। दोनों राज्यों में अक्टूबर के पहली तारीख से धान खरीदा जाना था लेकिन बारिश की वज़े से धान में आई नमी की वज़े से ये तारीख 10 दिन आगे बढ़ा दी गई। जिसके बाद किसान भड़क गए। हर्याना के करनाल में तो वो प्रदर्शन करने सड़कों पर उतराए। इस से पहले कई किसान धान लेकर मंडी पहुँच गए और बेचने के लिए अपना धान वहां गिरा दिया। उन्होंने अपने मोबाइल में तै तारीख भी दिखाई। बहुत सारे किसान तो धूप में धान से भरी ट्रॉली लेकर खड़े ही रह गए। घुसाए किसानों प्रदर्शन तेज करने की चेतावनी भी दे डाली। यह मामला पंजाब और हर्याना दोनों राज्यों का है। इसलिए अकाली दल भी इसमें कूट पड़ा और उसने पंजाब सरकार और केंद्र सरकार को घेर लिया। पंजाब सरकार दी फेलियर और गम्मन्टम इंडिया इस वीच दिल्ली पहुचे पंजाब के मुक्यमंत्री चरणजीत सिंग्चनी ने इस मामले में प्रधान मंत्री से बात की और उनसे धान की खरीद चुरू करवाने की मैंने उनको रुक्वेस्ट की है कि आप इसको अभी शुरू करवाएं तो उन्होंने मुझे बिश्वा इस वज़े से राज्य सरकारें अपनी एजन्सियों को निर्देश दें कि जब तक धान सूख नहीं जाता तब तक उसे ना खरीदा जाया केंदर की ओर से ये भी लिखा गया कि सरकारी एजन्सियां 11 अक्टूबर से खरीदारी करें जोकि पंजाब और हर्याना में अवास का घेराव करेंगे और इसके लिए भारी संक्या में किसानों से ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर करनाल पहुँचने को कहा गया है उदर खादे विभाग की अधिकारियों ने सरकार के इस फैसले का बचाव किया और धान की फैसल में नमी उने का दावा करते हुए इस फैसले से किसानों की मदद करने की बात कही पश्यमंगाल के कई शहरों में हुई भारी बारिश ने हालात इसकदर बिगाड़ दिये कि वहां के लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी पट्री से उतर गई आस्मान से बरसे पानी की वज़े से कई इलाके पूरी तरह पानी में डूग गए जिससे वहां रहने वाले लोगों पर मुसीबतों का पहाड तूट पड़ा इस आवत का सामना पश्चिम में दिंपूर जिले के लोगों को भी करना पड़ा वहां के घटल इलाके में चारों तरफ पानी से घरे एक मकान के डहने की रौंकते खड़े कर देने वाली तस्वीरे सामनी आई वो मकान चंद सेकंड में ही किसी खिलोने की तरह गिर गया वहीं पश्चिम बर्दमान जिले में भारी बारिश की वज़े से दुरगापूर बेराज में पानी बढ़ गया ऐसे में बेराज से लगातार लाखों की उसे पानी छोड़ा जा रहा है जिससे आसपास के इलाकों में रह रहे हैं लोगों की परिशानी बढ़ गई आसमान से बरसी आफ़च से बिगड़े हालात का सामना आसन सोल में रह रहे हैं लोगों को भी करना पड़ा और वहां के कुछ राकों में इतना पानी भर गया कि कई मकान उसमें डूब गया पिर ऐसे में सडकों के बारे में सोचना तो बेमानी हो गया लोगों के आशियाने, दफ्तर, स्कूल और मंदिर सब कुछ जैसे पानी का गुलाम बन कर रह गया वहां के एक इक इलाके से सामने आई तस्वीरों में लोग कमर तक भरे पानी के बीच से निकलने को मजबूर दिखे एक इलाके में सामान घरों से निकलकर तालाब बनी सड़कों पर तैरता नजर आया संकरी गलियों से लेकर नाशनल हाईवे तक के यही हाला दिखे आसन सोल के कल्ला इलाके में करीब 6 महीने पहले मना पुल उबर खाबर रास्ते में तबदील होकर रह गया रास्ता भी ऐसा जिससे गुजरना नामुम्किन हो गया वहाँ से जो तस्वीर सामने आई उसमें इस पुल के दोनों तरफ खड़े लोगों के लिए अपनी मंजल पर पहुँचना टेड़ी खीर साबित हुआ बारी बारिश के बाद कुछ इसी तरह की डरा देने वाली तस्वीरे राज्य के कई दूसरे जिलों में भी देखने को मिनी इस बीच ये खबर भी आए कि मुक्यमंत्री मम्ता बेनर जी कि कुछी घंटों बाद बार प्रभावित इन इलाकों का हेलिकॉप्टर से दौरा करेंगी बताया गया कि इन इलाकों में लोगों तक रहात पहुचाने के लिए सेना की मदद ले गई और अब तक करीब सौ लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला जा चुका है लेकिन मुख्यमंत्री ममता बेनर जी ने इन हालाद के लिए बारिश के बजाए जारखंड के मांधों से छोड़े गए पानी को कुसूरवार ठहरा है ममता ने उंगली उठाई तो बीजेपी भी इस मसले पर पलड़वार करने से नहीं चुकी इन हालाद के बीच बार प्रभावित इलाकों में फसे लोगों को इस मुसीबत से सुरक्षित बाहर निकालने का काम जारी है अब जब्मू में भी वागा बॉडर की तरह रिट्रीट सेर्मेनी होगी आज शाम साड़े चार बज़े आरेस पुरा सेक्टर की ओक्च्वाई पॉस्ट पर बीएसेफ की तरफ से रिट्रीट सेर्मेनी होगी हाला कि इसमें पाकिस्तान भाग नहीं लेगा रिट्रीट सेर्मेनी का आयोजन बीएसेफ अपने ही इलाके में करेंगे उपरा जपाल मनोज सिनहा विशेश तरफ पर इस रिट्रीट सेर्मेनी में शामिल होगी अमेरिका के हवाई राज्ज में पृत्वी के सबसे खतरनाक जौला मुक्यों में एक जौला मुक्य अचानक फट गया यह भई जौला मुक्य है जिसने वहाँ तीन साल पहले इतना कोहराम बचाया था कि 700 से ज़्यादा मकान तबाह हो गये थे और हजारों लोग अपना घर छोड़कर भाग गये थे हलाकि इस बार जिस जगह पर यह जौला मुक्य फटा है वो पूरा हिस्सा एक नैशनल पार्क में आता है जहां आम लोग नहीं रहते लेकिन अभी तो बस शुरुवात ही हुई है आगे यह जौला मुक्य क्या-क्या रंग दिखाएगा उसका अंदाजा किसी को नहीं क्योंकि तस्वीरें देखकर तो ऐसा ही लगा कि जौला मुक्य का असली रूप सामने आना भी बाकी है जौला मुक्य के अंदर हिलोरे मार रहे लावे को जहां रास्ता मिला उसने वहीं से ही जमीन फाड़ कर निकलना शुरू कर दिया इसके बाद तो जौला मुक्य पर उबलते लावे की ऐसी जील दिखी जिसमें मोटे मोटे बुलबुले पूटते नजर आए लावा भी इतना सुर्ख की देखने वाले की आँखें ही चौन्द आ जाए एक तस्वीर ऐसी भी सामने आई जिसमें जौला मुक्य के मुह से फ्रेंट बनने के भी संकेत मिलने लगे हैं एक दिन पहले दिल्ली से चंडीगर लोटने के बाद उन्होंने ये साफ कर दिया था कि वो ना तो कॉंग्रेस में रहेंगे और ना ही बीजेपी में जाएंगे कैप्टन अमरिंदर सिंग के दिल्ली से चंडीगर लोटते ही पंजाब की सियासत में खलबली मचना शुरू होगे कॉंग्रेस चोड़ने के एलान और बीजेपी में ना जाने के कैप्टन के दावे के बाद पंजाब में थार्ड फ्रेंट की सुखबुगाहट सिर उठाने लगी है इसका संकेत राजिस अभसान सत्थ सुखदेव सिंग धीन्डसा के बयान से मिला न्यूज 18 से एक्स्क्लूजिव बाचीत में धीन्डसा ने के साथ मिलकर थार्ड फ्रेंट बनाने की संभाव ना जताई धीन्डसा ने कहा कि कैप्टन अगर किसानों के मुद्दे को हल करवाने में कामयाब होते हैं तो फिर विचारधारा और मुद्दों पर थार्ड फ्रेंट बनाने की पहल का वो स्वागत करेंगे धीन्डसा के बयान को गंभीरता से लेने की वजए खुद कैप्टन ने दी है दिली से चंड़ीकड लोटते ही कैप्टन ने कांगरेस और बीजपी को लेकर जो कुछ कहा उसमें इसका संकेत है सवाल उठता है कि कैप्टन के पास क्या विकल्प है बताया गया कि पंजाब लोटने के साथ ही कैप्टेन कॉंग्रिस के कई विधायकों और सांसदों के संपर्क में इसके अलावा पूर मुख्यमंत्री अपने समर्थकों और कुछ किसान नेताओं से भी बातचीत कर रहे हैं इन लोगों से बातचीत के बाद कैप्टेन 15 दिनों के अंदर किसी बड़े फैसले यानि की नई पार्टी का एलान भी कर सकते हैं बताया गया कि पंजाब कॉंग्रिस के कई विधायक कैप्टेन के साथ जा सकते हैं नई पार्टी विचारधारा के आधार पर थर्ड फ्रेंट बना सकता है पंजाब में कॉंग्रेस में मचे घमासान के बाद कई नेताओं की नाराज़िगी से कैप्टिन की उम्मीदों को पंख लगने लगे हैं इसकी एक जलाग पंजाब कॉंग्रेस के पूरवध्यक्ष सुनील जाखड के उस ट्वीट में भी दिखी जुसमें कैप्टिन और अमिशाह की मुलाकात की तस्वीर के साथ मशूर शायर बशीर बद्र का शेर नजर आया जाखड ने ट्वीट किया कुछ तो मजबूरिया रही होंगे यूही कोई बेवफा नहीं होता चूंकि अपने दो दिन के दिल्ली दौरे के समय कैप्टन ने जिस तरह से घ्रीमंसी अमिशाह से मुलाकात की उसके बाद उनकी बीजेपी में जाने की संभवनाओं ने जोन पकड़ लिया लेकिन अगर कैप्टन बीजेपी में नहीं जा रहे तो फिर अकाली दल या आम आदनी पार्टी में भी जाने की संभवनाओं की ना के बराबर है कैप्टन ने मुखिमंसी पत्सी स्तीफी से पहले और स्तीफी के बाद जिस तरह से राश्टरबात का काड़ खेला उसके बाद बीजेपी में जाने के लावा उनके पास अपनी पार्टी बनाने का ही रास्ता बचा है कैप्टिन के तेवर से साफ है कि उन्होंने कॉंग्रिस के साथ ही हिमरान खान के दोस्त और जनरल बाजवा से गले मिलने वाले नवजोज सिंग सिध्धू को हराने का बीड़ा उठा लिया है दिल्ली दोरे पर एनसे अजीट दोभाल से उनकी मुलाकात के कई माएने निकाले जा रहे है लेकिन असल सवाल यही है कि क्या कैप्टन को पार्टी में मौझूद उनके खेमे के विधायकों को समर्थन मिलेगा इस सवाल का जवाब देने से अमरिंदर ने फिलहाल इंकार कर दिया अमरिंदर ने भले ही जवाब न दिया हो लेकिन कम से कम एक दरजन विधायकों और नेताओं के उनके साथ आने का अनुमान है लेकिन अगर नराज विधायकों की संक्याद दो दर्जन हो जाती है तो मौझूदा कॉंग्रेस सरकार अल्पमत में भी आ जाएगी ऐसे में फ्लोर टेस्ट हुआ तो सरकार गिर जाएगी और पंजाब में राष्ट पति शासन का रास्ता खुल जाएगा कि उनके मन में ऐसा रहम है ऐसा पाप करने जा रहे हैं कि सरकार गिराने का भाज़पा है तो मैं उनको वांड करना चाहता हूँ वहां स्री चन्नी के नेटुत में कॉंग्रेस की सरकार है और बहुत अच्छे बहुमत के साथ है जाहर है आने वाले दिनों में पंजाब की राजनीती में कई उतार चड़ाव और दिल्चस्प घमासान देखने को मिल सकते हैं मुझाब की बाद 36 गड़ में भी कॉंग्रेस में घमासान मचा हुआ साफ नजर आ रहा है नेतरित्व परिवर्तन की अटकलों के बीच सीम भुपेश के समर्थन में कॉंग्रेस के दस और विधायक दिल्ली रवाना हुए पहले से ही 18 से जादा विधायकों का दिल्ली में पहले से जमावडा लगा हुआ है बताया जा रहा है कि भुपेश भगेल के समर्थन में विधायक 57 MLA की सहमती वाले पत्र के साथ पी एल पुनिया से मिलेंगी और उसके बाद हाई कमान को इसके बारे में जानकारी दी जाएगी क्रिशी सुधार कानून के खिलाफ सडकों पर हो रहे विरोध प्रदर्शन पर सुप्रीम कोट ने किसानों को फटकार लगाई और यहां तक टिपणी कर दी कि उन्होंने पूरे शहर का दम घोड़ दिया यूजेटीन के विकरांत यादव की रिपोर्ट है कि किसान महा पंचायत नाम के एक संगठन की याचिका पर सुनवाई के दौरान अदालत ने सडकों पर हो रहे किसान आंदोलोनों पर नाराजगी जाहर की इस संगठन ने याचिका में दिल्ली के जंतर मंतर पर सत्यागर करने की अजाज़त मांगी जिस पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोट ने सवाल किया कि जब कृशी सुधार कानूनों के खिलाफ अदालत में चुनोती दी गई है तो फिर सडकों पर प्रदर्शन करने का क्या मतलब है यह नहीं जज ने ये भी पूछा कि क्या प्रदर्शन कर रहे संगठनों को नियाएक विवस्था पर भरोसा नहीं है इसके साथ ही कोट ने सख्त लहजे में का कि सडकों पर जो संगठन क्रशी सुधार के विरोध में प्रदर्शन कर रहे हैं उन्होंने पूरे शहर का दम गोट दिया है जो रुकना चाहिए और सडक को जैम रखने पर भी जजज ने सवाल उठाए कि एक बार खानून को अदालत में चुनौती देने के बाद प्रदर्शन का कोई तुकनी मनता जिस पर याचिका करता ने सफाई दी कि वो प्रदर्शन कर रहे किसानों से अलग हैं और उन्होंने कहीं भी रास्ता जैम नहीं किया तो कोट ने कहा कि वो इस बारे में अदालत में हलफनामा दाखिल करें अब इस मामले की सुनवाई सुमवार को होगी वर्क फ्रॉम होम के लिए सरकार दिशा निर्देश टै कर सकती है दोहा में भारतिय पुरुष टेवल चेनिस टीम ने एशियन चैंपिनशिप में ब्रॉंज मेडल जी था उसे सेमी फाइनल में दक्षिन कोरिया ने तीन शून ने से हराया बारतिय महिला क्रिकेट टीम ने मेजबान अस्टेलिया के खिलाव पहली पारी में पांच विकेट पर 276 रन बना लिये दूसरे दिन भी इस टेस्ट में बारिश की वज़े से कई बार खेल रोकना पड़ा दिल्ली बुलिस के स्पेशल सेल ने दो बनमाशों को गिरफतार किया आरोप है कि इन्होंने गुजरात में डकैती की वारदात को अंजाम दिया था उस्तर प्रदेश के फिरोजाबाद में खेत में शौच के लिए गए एक बच्चे पर जुर्म ढ़ाय गया बताया गया कि उस खेत के मालिक ने घुस्से में आकर उस बच्चे को बिजली के एक खंबे से बान दिया यही नहीं उसके मूँ में भी कपड़ा ठूस दिया गया ताकि वो शोर न मचा सके इसके बाद जब वो बच्चा काफी देड़ तक अपने घर नहीं पहुंचा तो उसके परिवार वालों ने उसकी तलाश शुरू कि बच्चे को इस हालत में देखने के बाद घर वालों ने ठाने में इसकी शिकायत की वहीं पुलिस ने आरोपी के खिलाफ कारवाई का भरोसा दिया कोलकता में दुरगा बूजा के लिए मुख्यमंत्री ममताब एनरजी की मूर्ती को एक पंडाल में सजाए गया इस मूर्ती में ममताब एनरजी को दुरगा के रूप में दिखाने की कोशिश की गई जिस पर बीजेपी पहले ही ए심 आतराज जता चुकी लेकिन इस विवाद के बीच कोलकता के कलब ने ममताब एनरजी की इस मूर्ती को पंडाल में सजा दिया सामने आई एक तस्वीर में टीम की इस मूर्ती के सामने पूजा करते दिखे इसके बाद वहां जमा कई लोग धाक की थाप पर डांस करते हुए नजर आए इस मूर्ती में दुरुगा की मूर्ती की तरह दस हाथों को दिखाए गया जिनके जरीए ममता सरकार की दस योजनाओं को दर्शाए गया इतना ही नहीं मदन मित्रा ने मूर्ती को आखरी रूप देने वाली रस्म को भी निभाया साथी उन्होंने ममता बेनर जी को दुरुगा से बहतर बता दिया मदन मित्रा के इस बयान पर बीजेपी भढ़क गई और इस पर कड़ा इतराज जताया जब ये मूर्ती बनवाई जा रही थी तब भी इस मुद्दे पर बीजेपी और टीमसी आमने सामने आ गए थे यूपी में कानपूर के बर्रा में अस्पी नेधा की सरयाम हत्या से हड़कम मच गया बताया जा रहा है कि कुछ लोगों ने समाजवादी पार्टी की कानपूर देहात युवजन सभा के उपाध्यागर हर्श यादव को गोली मार दी जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो गई इस घड़ना की जानकारी मिलते ही पुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुँच गए मौके पर पहुँची डीसीपी साउथ रवीना त्यागी ने बताया कि लड़के की गोली मार कर हत्या का मामला सामने आया है और पुलिस आसपास लगे CCTV कांगरों को खंगाल कर सच पता लगाने में जुटी हुई है हजारों करोन के घाटे में डूबी एर इंडिया एक बार फिर टाटा संस की हो सकती है खबर है कि टाटा संस ने एर इंडिया को खरीदने के लिए सबसे उंची बोली लगाई है जिसका मतलब यह है कि नीलामी की प्रक्रिया को सरकार की मनजूरी मिलने के बाद एर इंडिया पर Tata Suns का मालकाना हग हो जाएगा और नीजी कंपनी Tata Suns ही एर इंडिया को चलाएगी और कंपनी को घाटे से मुनाफ़े के रास्ते पर लाने की कोशिश करें एर इंडिया को देश की आजादी से भी पहले साल 1932 में Tata Suns नहीं मनाया था उस वक्त इसका नाम Tata Airlines था लेकिन 1996 में इसका नाम बदलकर Air India कर दिया गया था और 1953 में यानि 68 साल पहले इसे सरकार ने अपने हाथ में ले लिया था लेकिन पिछले कुछ सालों में सरकारी Airlines Air India को भारी नुकसान उठाना पड़ा 2016 में कंपनी को 3,800 करोड का घाटा हुआ और 2017 में ये घाटा बढ़कर 6,000 करोड के पार चला गया 2018 में भी Air India को 5,000 करोड से ज्यादा का नुकसान हुआ और 2019 में घाटा बढ़कर 8,000 करोड के पार पहुँच गया 2020 में कोरोना संकट के दोरान घाटा फिर से 8,000 करोड के पारीब है टाटा की मौझूदगी एविएशन सेक्टर में पहले से है टाटा संस सिंगपोर एरलाइंस के साथ मिलकर विस्तारा एरलाइंस चला रही है और मलेशन एरलाइंस के साथ मिलकर एर एशिया को भी पहले से चला रही है यूपी के फतेपुर से अवैध धर्म परिवर्तन से जोड़ी बड़ी खबर आ रही है नियोजेटीन के अजीट सिंग की खबर है कि फतेपुर से एक दिन पहले गिरफतार किये गए नेपाली मौलाना हाफिज फिरोज आलम पर पुलिस ने अवैध धर्मांतरों की धाराओं में केस दर्च किया है मौलाना पर पिछले 20 साल में गाजेपुर मस्जिद में अवैध धर्मांतरों का राकेट चलाने का आरोप है पुलिस ने इस मामले में विदेशी फंडिंग की भी जात शुरू कर दी है गिरफतार किये गए मौलाना पर अवै तरीके से वोटर आईडी कार्ड, आधार कार्ड और दूसरे कागस बनाने का भी आरोप है यह पाल राष्ट का एक नागरी जनपत फटेपुर के थाना गाजी पुच्छेटर के मेवाती महले से गिरफतार किया गया है यह विगत 20 वर्सों से अधिक समय से आकर जनपत फटेपुर में रह रहा था और मेवाती महले के पती से इसने ड्राइविंग लाइसेंस, आधार कार्ड, पैन कार्ड, एवंग पास्पोर्ट भी बनवा रखा था इसके विरुद, आईपीसी धाराओं के साथ साथ, पास्पोर्ट अग्यम की धारा, एवंग पुपलब्द, साच्छों के आधार पर धर्म परिवर्टन की धाराओं के अंतरगत, मुगदमा पजीट के जेल बेजने की कारवाई की गई है गाजिपूर बड़ी मस्जिद कमीटी के सदस्य अब्दूल मजीद खान ने आरोपी मौलाना पर 15 साल से पहचान छिपा कर धर्मान प्रण का राकेट चलाने का आरोप लगाया है इनकाल दिया गया है, इसलिए निकाल दिया गया है, यह गलस उच्छा बच्चों को देने ले लगा और यह भी कहने लगा कि आप बड़ाई लड़कियों को लाइए, अनिकाट की लड़कियों को, उसमें पाइसा भी मीलेगा, मज़ भी आएगा इस तरह से इसलिए जो है, भरगाउ जंगे दिये यहां तक कि एक ब्रामाल की लड़कियों को फिसी ने बड़ा करके लाए, और उसका निकाल भी इसने करा दिया राजस्तान में कॉंग्रेस की कले से जुड़ी खबरों के बीच बर्द्डे पॉलिटिक्स चल पड़ी, पहले सेचिन पालेट का बर्द्डे धूम नाम से बनाया गया था, अब अपनी लोकप्रियता दिखाने के लिए राजस्तान कॉंग्रेस के अध्यक्ष गोविन दोटासरा ने दिगविजे सिंग समेत मंच पर खड़े कुछ और बड़े नेताओं को खिलाया, और फिर लोगों ने उन्हें जम दिन के तोफे देने शुरू कर दिये, किसी ने फूल दिया तो किसी ने गुलदस्ता, किसी ने पगड़ी दी तो किसी ने हल दे दिया, तो क कोई उनके लिए सूत काटने का चर्खा लेकर पहुंचा, कॉंग्रेस दफ्तर पहुंचने वाली सड़क पर बेहसाब भीड़ जमा हो गई, राजिस्तान के लोग कलाकारों को भी लोगों के मनोरंजन के लिए बुलाया गया, यहां तक की ढोल का भी इंतिजाम किया गया, राजिस्तान में कॉंग्रेस शक्ति का संतुलन बिठाने के लिए दोबारा सचिन पालेट को PCC का अध्यक्ष बना सकती है, और अगर ऐसा हुआ तो गोविन सिंग डोटासरा की छुट्टी तेह हो जाएगा,